नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आयुर्वेद की एक और महत्वपूर्ण औषधि के बारे में जानकारी लेकर हम आपके लिए एक बार फिर से हाजिर हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं दारू हरिद्रा नाम की वनस्पति के बारे में। जी हाँ दोस्तों दोस्तों हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में आपको आपके स्वास्थ्य से संबंधित अनेक प्रकार की जड़ी बूटियों की जानकारी हम करवाते रहते हैं, ताकि आपको यह जानकारी आगे चलकर काम आ सके और संपूर्ण जानकारी आपके पास मौजूद हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं आयुर्वेद की एक चमत्कारी औषधि दारू हरिद्रा के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि दारू हरिद्रा क्या है, उसके बाद इसके फायदों के बारे में और कुछ नुकसानों के बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं आखिर दारू हरिद्रा क्या चीज़ है। दोस्तों, इसका वानस्पतिक नाम बर्बेरिस एरिस्टाता है। यह एक औषधीय जड़ी बूटी है। दारू हरिद्रा के फायदे बहुत जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इसे दारू हल्दी के नाम से भी जाना जाता है। यह मधुमेह की चिकित्सा में एक बहुत ही उपयोगी है। यह एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कई असाध्य स्वास्थ्य समस्याओं को प्रभावी रूप से दूर कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, दारू हल्दी का पौधा भारत और नेपाल के पर्वतीय हिमालयी क्षेत्रों में पाया जाता है। यह श्रीलंका के कुछ स्थानों में भी पाया जाता है। दारू हरिद्रा के फायदे होने के साथ ही कुछ सामान्य नुकसान भी होते हैं। दारू हरिद्रा को इंडियन बारबेरी या फिर ट्री हल्दी के नाम से जाना जाता है। यह बारबरी दासी परिवार से संबंधित जड़ी बूटी है। इस जड़ी बूटी को प्राचीन समय से ही ayurvedic चिकित्सा प्रणाली में उपयोग किया जा रहा है। दोस्तों, दारू हरिद्रा के फायदे लीवर, सोराइसिस, सूजन कम करने, पीलिया, दस्त का इलाज करने, मधुमेह को, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने, कैंसर को रोकने, बवासीर का इलाज करने, मासिक धर्म की समस्याओं को रोकने आदि में इसका उपयोग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब सबसे पहले जान लेते हैं दारू हरिद्रा के कुछ लाजवाब फायदों के बारे में। दोस्तों, अगर आप मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ के रोगी हैं तो दारू हरिद्रा जड़ी बूटी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकती है, क्योंकि इस पौधे के फलों में रक्त शर्करा यानी कि ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने की क्षमता होती है। नियमित रूप से उपयोग करने पर यह आपके शरीर में चयापचय एंजाइमों को सक्रिय करता है, जिससे आपके रक्त में शर्करा की मात्रा को कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों, बात करते हैं इसके अगले फायदे की, जो कि आता है बवासीर में।
दारू हरिद्रा या फिर रसोद के फायदे बवासीर के लिए भी होते हैं। बवासीर की समस्या किसी भी व्यक्ति के लिए बहुत ही कष्टदायक होती है। इसके अलावा रोगी इस बीमारी के कारण बहुत ही कमज़ोर कमज़ोर सा महसूस करने लगता है, क्योंकि इस दौरान उसके शरीर में रक्त की कमी हो जाती है। लेकिन इस समस्या से बचने के लिए दारू हरिद्रा के फायदे होते हैं। दारू हरिद्रा में ब्लीडिंग पाइल्स का उपचार करने की क्षमता होती है। बवासीर रोगी को नियमित रूप से इस जड़ी बूटी को मक्खन के साथ 40 से 100 ग्राम मिलीग्राम मात्रा का सेवन करना चाहिए। दारू हरिद्रा के यह लाभ इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट, जीवाणुरोधी, एंटी फंगल और एंटीवायरल गुणों के कारण होते हैं। ये सभी गुण बवासीर के लक्षणों को कम करने और शरीर को अन्य प्रकार के संक्रमणों से बचाने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप अपनी आंखों को स्वस्थ रखने और देखने की क्षमता को बढ़ाने के लिए दारू हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। औषधीय गुणों से भरपूर दारू हरिद्रा को आंखों के संक्रमण दूर करने में प्रभावी पाया गया है। इसके लिए आप दारू हरिद्रा को मक्खन, दही या फिर चूने के साथ मिलाएं और आंखों की ऊपरी क्षेत्र की बाह्य रूप से इसको लगा सकते हैं। यह आंखों की बहुत सारी समस्याओं को दूर कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों, आयुर्वेद और अध्ययनों दोनों ने इस बात की पुष्टि हो चुकी है कि दारू हरिद्रा जड़ी बूटी दस्त जैसी गंभीर समस्या का निदान कर सकती है। शोध के अनुसार इस जड़ी बूटी में ऐसे घटक मौजूद होते हैं जो पाचन संबंधित समस्याओं को दूर कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल गुण पेट में मौजूद संक्रामक जीवाणुओं के विकास और प्रभाव को कम करते हैं, जिससे दस्त और पेचिश जैसी समस्याओं को रोकने में मदद मिलती है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि दूषित भोजन और दूषित पानी पीने के कारण दस्त और पेचिश जैसी समस्याएं होती हैं, लेकिन इन समस्याओं से बचने के लिए दारू हरिद्रा जड़ी बूटी काफ़ी फायदेमंद मानी जाती है। इसके अलावा दोस्तों, ये बुखार को ठीक करने में भी उपयोगी मानी जाती है। स्किन के लिए इसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। कैंसर से बचाव के लिए भी दारू हरिद्रा जड़ी बूटी के कई लाभ पाए जाते हैं, सामने देखे गए हैं। दोस्तों, शरीर में किसी प्रकार की सूजन हो रही हो तो उसको दूर करने के लिए भी इस, इसको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाता है। तो दोस्तों, देखा आपने कितनी चमत्कारी ये जड़ी बूटी है और कितने सारे इसके स्वास्थ्य संबंधित फायदे आपने जाने। लेकिन दोस्तों, इस जड़ी बूटी के कुछ नुकसान भी हैं अगर आप इसका ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करते हैं, और किन किन लोगों को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए उसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं। अधिक मात्रा में इसका सेवन अगर किया जाए तो यह हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी सिद्ध हो सकती है। दारू हरिद्रा के नुकसान से बचने के लिए अधिकांश doctor दारू हरिद्रा का या तो काढ़ा या फिर पाउडर या फिर अर्क के रूप में सेवन करने की सलाह देते हैं। दोस्तों, जो लोग मधुमेह रोगी हैं उन्हें बहुत ही कम मात्रा में इस जड़ी बूटी का सेवन करना चाहिए।
दूसरी बात यह कि गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस जड़ी बूटी का सेवन करने से बचना चाहिए। यदि आप किसी विशेष प्रकार की दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में इसका सेवन करना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसी तो दोस्तों यही थी दारू हरिद्रा की पूरी जानकारी। दारू हरिद्रा जड़ी बूटी के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, क्या क्या औषधीय गुण होते हैं और इसके कुछ नुकसान किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए और किस कंडीशन में नहीं करना चाहिए, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों मेरी जानकारी यहीं समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।